गर्मियों में सत्तू खाने के फायदे। जब गर्मियों में मौसम अधिक गर्म हो जाता है तो कई तरह की स्वास्थ्य संबंधी समस्याएँ होने लगती हैं। गर्मियों में शरीर को ठंडा रखने के लिए हम कई तरह की ठंडी चीज़ों का सेवन करते हैं। ऐसी ही एक चीज़ है सत्तू, जिसका सेवन गर्मियों में बहुत फायदेमंद माना जाता है। सत्तू में carbohydrates, protein, fibre, sodium, iron और मैग्नीशियम जैसे कई पोषक तत्व होते हैं। सत्तू हमारे शरीर को ठंडक पहुँचाने के साथ साथ सेहत के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है। आज के इस लेख में हम आपको सत्तू के फायदों के बारे में बताने जा रहे हैं। गर्मियों में सत्तू पीने से शरीर को ठंडक मिलती है। दरअसल सत्तू की तासीर ठंडी होती है, जिससे शरीर का तापमान नियंत्रित रहता है। इसके साथ ही गर्मियों में सत्तू पीने से पेट की बीमारियों से भी बचाव होता है। गर्मियों में लू लगने के कारण शरीर में पानी की कमी हो सकती है। सत्तू का सेवन करने से लू और डिहाइड्रेशन की समस्या से बचाव होता है। जिन लोगों को अनीमिया की शिकायत होती है, उनके लिए सत्तू का सेवन बहुत फायदेमंद होता है। सत्तू में आयरन की भरपूर मात्रा होती है, जिससे शरीर में आयरन की कमी दूर होती है। इसलिए जिन लोगों के शरीर में खून की कमी होती है, उन्हें सत्तू का सेवन जरूर करना चाहिए। गर्मियों में सत्तू एनर्जी बूस्टर की तरह ही काम करता है। इसमें मौजूद मिनरल्स और प्रोटीन शरीर के लिए बेहद फायदेमंद होते हैं। सत्तू में मौजूद पोषक तत्वों से शरीर को दिनभर के कामों के लिए एनर्जी मिलती है। सत्तू का सेवन करने से पाचन तंत्र के सक्रिय रूप से काम करने में मदद मिलती है। गर्मियों में कई लोगों को अक्सर अपच की समस्या हो जाती है। ऐसे में सत्तू का सेवन करने से कब्ज, गैस और अपच की समस्या दूर होती है। दरअसल सत्तू में मौजूद फाइबर से पेट और आंतों को साफ रखने में मदद मिलती है और पाचन क्रिया ठीक रहती है। जो लोग वजन कम करना चाहते हैं, उनके लिए भी सत्तू का सेवन बहुत फायदेमंद होता है। सत्तू पीने से पेट लंबे समय तक भरा हुआ लगता है और ज़्यादा भूख नहीं लगती है। इस वीडियो के सुझाव सामान्य जानकारी के लिए हैं। इन सुझावों और जानकारी को किसी डॉक्टर या मेडिकल प्रोफेशनल की सलाह के तौर पर न लें। किसी भी बीमारी के लक्षणों की स्थिति में डॉक्टर की सलाह जरूर लें।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।